नमस्कार दोस्तों मकर संक्राम्ती का पड़्व नजदीक आ रहा है आप सबों को धेर सारी सुब कामना है एवन बधाई चलिए मैं पूरा आपको बता रहूं ये वीडियो आप जो देख रहे हैं सबसे पहले देखने से पहले इस वीडियो को अधिक से अधिक से रहे हैं पूरा प्रोसेस में बता रहा हूं तिल्वा ये जो आप देख रहे हैं तिल्वा जो होता है तिल्वा पर्व है मकर संक्राम्ती में गाउं में देहात में लोग बहुत बड़े चाव से खाते हैं इस तिल्वा को देखे तिल्वा बनने का प्रोसेस क्या है मैं पूरा आपको बता रहा हूं रिपोर्ट में पहले चीनी को देखे पहले जो बरतन होता है उसको आग में देखे बठी में दिया जाता है उसके बाद चीनी डाला जाता है चीनी में थोड़ा पानी भी डाला जाता है देखे थोड़ा सा अंसर डाला जाता है उसके बाद उसको चलाया जाता ह गर्म होने के बाद उसको पूरा खौलाया जाता है आप देख सकते हैं वीडियो में उसके बाद जो है आप देख रहे हैं इस वीडियो का पूरा प्रोसेस हम दिखा रहे हैं उसके बाद जो है वहाँ पे जो पाठ है उसमें डाला जाता है उसके बाद जब करक हो जाता है उस तिला होने के बाद प्रोसेस है उसके बाद जो है देखे वहां पे निचे में जो होता है आप देख सकते हैं कटिंग किया जाता है कटिंग करने के बाद दबाया जाता है दबाने के बाद देखे तिल डाला जाता है तिल डालने के बाद हुआ पूरा प्रोसेस तैयार होता है बंज करते अर लंग लंज कर दुप लंज कर दिल लंज कर दो प्र लंज कर दो सिर्फ और आख शनी लंज कोता कर दो